नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट जॉब 2021 टोटल पोस्टें 22 भरी जाएंगी। कौन कौन सी पोस्टें भरी जाएंगी हिमाचल प्रदेश में और कहाँ पे ये भरी जाएंगी, पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताई जाएगी। और इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है उसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको बताई जाएगी इस वीडियो में। तो अप्लाई कब तक आप कर सकते हैं, सतारह आठ दो हज़ार इक्कीस तक लास्ट डेट रहेगी और पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी। तो वीडियो पर बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट की अपडेट हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में पता लग सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। Joginder central cooperative bank limited, head office Solan, Himachal Pradesh. Recruitment notice यहाँ पे जारी किया गया है। तो यहाँ पे टोटल 22 पोस्टें यहाँ पे भरी जाएंगी। Executive assistant, stenotypist and legal assistant in the bank. तो यहाँ पे ऑफिशियली जो वेबसाइट है ये रहेगी। तो लास्ट डेट यहाँ पे रहेगी सतारह आठ दो हज़ार इक्कीस। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो भरे जाएंगे वो बीस सात दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो चुके हैं और सतारह आठ दो हज़ार इक्कीस तक लास्ट डेट रहेगी विद फीस पेमेंट। और यहाँ पे इन्होंने डेट के बता, बारे में बता रखा है और फीस आपकी जो लगेगी यहाँ पे कैटेगरी वाइज पूरा बता रखा है। General, OBC, ex serviceman, physical handicapped के लिए हज़ार रुपये यहाँ पे लगेगी। S C, S T, I R D P, B P L, Antyodaya, E W S category के लिए आठ सौ रुपये फीस लगेगी। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए भी सभी कैटेगरी के लिए आठ सौ रुपये यहाँ पे फीस लगेगी। तो आपके जो कॉल लेटर्स होंगे वो एग्ज़ाम से सात दिन पहले आ जाएंगे। और डेट ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पे मंथ ऑफ अगस्त 2021 प्रपोज्ड यहाँ पे लिखा गया है। तो date of declaration of result ये around 15 days after the conduct of the examination. Examination होने के बाद 15 दिन के अंदर अंदर ये रिजल्ट जो है जारी कर देंगे, 15 दिन के बाद ये उन्होंने बता रखा है यहाँ पे। और आगे यहाँ पे category wise breakup of vacancies to be filled up in as under. तो एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की यहाँ पे टोटल 13 पोस्टें यहाँ पे भरी जानी है। और इसी प्रकार executive assistant P A C S quota के हिसाब से यहाँ पे 7 पोस्टें, स्टेनोटाइपिस्ट की एक पोस्ट और लीगल असिस्टेंट की एक पोस्ट, टोटल 22 पोस्टें यहाँ पे भरी जानी है। तो आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो, तो यहाँ पे आपको पता लग जाएगा। यहाँ पे शॉर्ट नेम्स यहाँ पे उन्होंने बता रखे हैं। एज यहाँ पे एज ऑन 1 जनवरी 2021 18 से 45 साल यहाँ पे एज रहेगी। और यहाँ पे इन्होंने रिलैक्सेशन के बारे में बता रखा है, एज रिलैक्सेशन के बारे में। और आगे क्वालिफिकेशन के बारे में आपको बताते हैं। तो यहाँ पे सैलरी एंड अलाउंसेज दिए जाएंगे आपको। तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए ten thousand three hundred plus thirty two hundred plus applicable D A आपको दिया जाएगा।
और आगे स्टेनोटाइपिस्ट के लिए ten thousand three hundred plus thirty two plus applicable D A आपको दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप लीगल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे फोर्टी टू हंड्रेड जो है यहाँ पे दिया जाएगा। थोड़ा सा अलग है यहाँ से, और जो यहाँ पे टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ही रहेगी। और नेक्स्ट यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करें पोस्ट वाइज इसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए अंडर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कोटा से यहाँ से टेन प्लस टू आपके पास होनी चाहिए और कम से कम आपके पास पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और graduation in any discipline candidate belong to S C S T O B C concession grace of five percent in marks. और executive assistant P A C S quota के हिसाब से जो भरी जाएंगी उसमें secretaries of P A C S having ten plus two with at least fifty percent marks और graduation degree a minimum of five year continuous regular service as secretary of primary agriculture credit society. और स्टेनोटाइपिस्ट के लिए ten plus two fifty percent marks आपके पास होने चाहिए। और graduation in any discipline candidate belonging to S C S T O B C concession grace of five percent in marks. Short hand in English with speed of sixty words per minute on computer यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है। Typing English and Hindi with a speed of twenty five words per minute English के होने चाहिए। और यहाँ पे इन्होंने वो नहीं बताया हुआ है कि इंग्लिश के लिए कितने चाहिए, हिंदी के लिए कितने चाहिए। यहाँ पे इन्होंने ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट यहाँ पे कंप्यूटर स्पीड यहाँ पे बताई हुई है। वैसे तो अगर जनरली देखा जाए तो जो कंप्यूटर में टाइपिंग टेस्ट होता है तो उसमें थर्टी वर्ड्स पर मिनट जो है इंग्लिश की टाइपिंग चाहिए और twenty five words per minute Hindi की चाहिए। तो यहाँ पे इन्होंने इंग्लिश और हिंदी के लिए यहाँ पे एक ही बता दी है, twenty five words per minute on computer. तो लीगल असिस्टेंट के लिए the candidate should be a law graduation आपके पास होनी चाहिए और कम से कम फाइव ईयर प्रोफेशनल एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। और आगे यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है, जनरल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बताई हुई है यहाँ पे, तो आपको ये इनकी पीडीएफ में मिल जाएगा। इनकी साइट में जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और जैसे कईयों का सीजीपीए सिस्टम होता है जैसे सीबीएसई का, तो उसमें कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज किस हिसाब से ली जाएगी और पूरा इन्होंने बता रखा है। और अब पैटर्न की बात करें तो जो एग्जामिनेशन होगा online examination executive assistant and stenotypist के लिए, तो उसमें रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी और इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस यहाँ पे पूछी जाएगी। तो ये नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस यहाँ पे रहेंगे 170 क्वेश्चंस और यहाँ पे मार्क्स 85 मार्क्स यहाँ पे रहेंगे। और ये टाइमिंग बता रखी है, हर सेक्शन के लिए अलग अलग टाइमिंग यहाँ पे रहेगी। जनरल अवेयरनेस में आपके लिए इंक्लूड होगा 25% क्वेश्चंस जो होंगे वो एचपी जनरल नॉलेज के यहाँ पे पूछे जाएंगे। इसी प्रकार आपका लीगल असिस्टेंट के लिए होगा, तो इसमें भी इन्होंने बताया हुआ है सेम ही। तो इसमें reasoning, numerical ability, English, general awareness, knowledge of law यहाँ पे जोड़ा गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं।
और आगे important point to be noted यहाँ पे इन्होंने बता रखा है, अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है तो आपके 0.25% मार्क्स जो है डिडक्ट किए जाएंगे। तो नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे इन्होंने बता रखी है, तो आप ये देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे डाउनलोड ऑफ कॉल लेटर आपकी इनकी जो वेबसाइट है www.jccb.co.in, इस वेबसाइट में जाकर आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी भरना है और यहाँ से आपके एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होंगे। और आगे इन्होंने बताया है ration card and learner driving licence are not valid ID proof के बारे में यहाँ पे बताया हुआ है इन्होंने, आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। और यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर की बात करें हिमाचल प्रदेश में तो name of district Solan, exam venue Solan, Shimla exam venue Shimla. तो यहाँ पे दो सेंटर यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं। और आगे इन्होंने क्या बताया है आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ, बाकी आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। आपको अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करनी होगी, फिर आपको पेमेंट करनी होगी, फिर डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पे उन्होंने बता रखा है 20/7/2021 से एप्लीकेशन फॉर्म भरने शुरू हो चुके हैं और 17/8/2021 तक भरे जाएंगे। और यहाँ पे इन्होंने बता रखा है साइज़ कितने बाई कितने का साइज़ होना चाहिए और इसमें आपने कैपिटल लेटर में सिग्नेचर नहीं करने हैं, आप जैसे नॉर्मल होते हैं वैसे सिग्नेचर करने हैं, कैपिटल लेटर में सभी जो अल्फ़ाबेट हैं वो नहीं लिखने हैं। तो आपको आ, मैंने वेबसाइट बता दी है कौन सी वेबसाइट में जाकर आपको अप्लाई करना है। और यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि कैसे कैसे आपको नेक्स्ट सेव करके नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है और फाइनल सबमिशन भी आपको करनी है। और फीस जो रहेगी वो ऑनलाइन मोड ही रहेगी। और ये फ़ोटोग्राफ इमेज साइज़ बता रखा है कितने के बी का होना चाहिए, कितने पिक्सल्स का होना चाहिए। इसी प्रकार सिग्नेचर, लेफ्ट थंब इम्प्रेशन भी आपका यहाँ पे लगेगा। यहाँ पे हैंड रिटन डिक्लेरेशन इमेज भी जो है इन्होंने बताया हुआ है, हैंड रिटन डिक्लेरेशन भी इन्होंने बताई हुई है। तो यहाँ पे डिक्लेरेशन के बारे में यहाँ पे इन्होंने ऊपर पीडीएफ में बताया होगा, मैं एक बार देख लेता हूँ। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है जो आपको डिक्लेरेशन लिखनी है हैंड रिटन, तो ये आपको एक white paper A four size paper पे आपको लिखनी है, ये डिक्लेरेशन रहेगी। यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है और बाकी एज it is आपको लिख देना है। और यही आपको फ़ोटो आप फ़ोन से खींच सकते हैं या स्कैन कर सकते हैं जैसे भी, और ये आपको अपलोड करनी होगी। तो ये डिक्लेरेशन एज it is ही लिखनी है और आपको यहाँ पे अपना नेम ऑफ कैंडिडेट यहाँ पे लिख बोला हुआ है तो ये लिख देना है। तो ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा और आप वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। आगे जनरल इंस्ट्रक्शंस बता रखी हैं इन्होंने। ये थी लेटेस्ट अपडेट। जय हिंद, जय हिमाचल।